तीसरी कक्षा के हमारे नन्हे मुन्ने बच्चों, आपका डीजी स्कूल में स्वागत है। बच्चों, आज आप लोगों को मैं एक चिट्ठी पढ़कर सुना रहा हूँ। बच्चों, ये चिट्ठी आप ही की तरह आपके क्लास की एक बालिका जिसका नाम है अंतरा। तो अंतरा ने अपने भैया को एक चिट्ठी लिखी है। तो उस चिट्ठी में क्या है बच्चों, इसको हम लोग पढ़ेंगे। और बच्चों, मैं आपको बताता हूँ कि आपका जो हिंदी पाठ्य पुस्तक है ना, जिसका नाम है भाषांजलि, उसके पेज नंबर निन्यानबे पे बच्चों नौ और नौ है ना। तो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ना बच्चों निन्यानबे। तो चलिए हम लोग देखते हैं बच्चों कि इसमें अंतरा ने क्या लिखा हुआ है। तो बच्चों, सबसे पहले हम लोग देख लें कि अंतरा रहती कहाँ है। तो अंतरा ने सबसे पहले देखिए, सबसे ऊपर में बच्चों दाहिनी हाथ की ओर मलूटी, क्या लिखा है बच्चों? मलूटी। मलूटी जगह का नाम है। और ये चिट्ठी कब लिखा अंतरा ने? अंतरा ने लिखा है सात अक्टूबर 2015 को। बच्चों, पाँच साल पुरानी चिट्ठी हो गई ना। चलिए कोई बात नहीं, चिट्ठी पुरानी है तो क्या हुआ, समझने के लिए सब कुछ नया है बच्चों। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं बच्चों कि वो जो चिट्ठी अंतरा ने लिखा था वो कैसे, ओहो ऐसे लिखा था बच्चों। आप स्क्रीन पे देखिए, मलूटी सात दस दो हजार पंद्रह, प्यारे भैया प्रणाम, मैं यहाँ अच्छी तरह से हूँ। जैसे हम लोग कागज़ में लिखते हैं ना बच्चों चिट्ठी, उसी तरह से अंतरा ने कागज़ में चिट्ठी लिखा हुआ है। देखिए कितना सुंदर हैंडराइटिंग भी अच्छी है ना बच्चों। तो इसे तो हम लोग देखेंगे ही बच्चों, लेकिन हम लोग सबसे पहले ये जान लेते हैं कि अंतरा जिस मलूटी से लिख रही है ना चिट्ठी, वो कहाँ पे है? क्या वो झारखंड में है? क्या वो हमारे राज्य में है? बच्चों हाँ, मलूटी जो है ना हमारे ही राज्य के एक जिला जिसका नाम है दुमका, है ना। तो दुमका जिले में एक शिकारीपाड़ा नाम का एक ब्लॉक है, वहीं पे मलूटी गांव है। बच्चों वहाँ पे ना बहुत सुंदर सुंदर मंदिर हैं और बहुत पुराने मंदिर हैं।
ठीक है बच्चों? और 26 जनवरी को जो परेड निकलती है ना राजपथ पे दिल्ली में, आप लोगों ने टीवी में देखा होगा। तो 26 जनवरी की परेड में ना बच्चों, सन 2016 के परेड में मलूटी के मंदिर की झांकी भी निकाली गई थी। किसके द्वारा? झारखंड सरकार के द्वारा। इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि अंतरा जहाँ पे रहती है ना, वो कोई साधारण जगह नहीं है बच्चों, वो बहुत खास जगह है है ना? तो चलिए, अभी आप लोग समझे होंगे थोड़ा मलूटी के बारे में। तो वो मलूटी की है, रहने वाली है। कौन? अंतरा। तो अंतरा क्या लिखी है? प्यारे भैया प्रणाम, मैं यहाँ अच्छी तरह से हूँ, आशा करती हूँ तुम भी सकुशल होगे। अच्छा, बहुत सुंदर लिखती है अंतरा। ओहो, चलिए बहुत अच्छी बात है। तो अंतरा ने जो कुछ भी लिखा है ना बच्चों, तो उसको मैं थोड़ा सा और अलग तरीके से थोड़ा साफ साफ आप देख सकें, इसलिए मैंने अलग से एक जगह और लिख दिया है बच्चों। चलिए बड़े बड़े अक्षरों में है, पढ़िए इसको। प्यारे भैया प्रणाम, भैया को तो प्रणाम बोला जाता है। मैं यहाँ अच्छी तरह से हूँ। कौन अच्छी तरह से है? अंतरा। कहाँ पे अच्छी तरह से है? अपने गांव मलूटी में। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि तुम भी सकुशल होगे। यानी अंतरा अपने भैया को लिख रही है कि मैं तो सकुशल हूँ, मैं तो अच्छे से हूँ, आप भी अच्छे से होंगे ऐसी मैं आशा करती हूँ। मैं कल अपने विद्यालय की ओर से नंदन कानन घूमने गई थी। हाँ बच्चों, झारखंड के बच्चों को ना बहुत दूसरे दूसरे स्थानों की सैर करने भी मिलती है। कुछ बच्चे बेंगलोर मैसूर गए थे, कुछ बच्चे जयपुर, कुछ बच्चे हैदराबाद, कुछ बच्चे दिल्ली अमृतसर, है ना? तो झारखंड के बच्चों को तो मौका मिलता ही है जाने के लिए। तो अंतरा लिख रही है कि मैं कल अपने विद्यालय की ओर से नंदन कानन घूम, नंदन कानन कहाँ है बच्चों? नंदन कानन उड़ीसा में है। ये क्या है? ये जूलॉजिकल पार्क है, जिसको हम लोग ऐसे साधारण भाषा में चिड़ियाघर भी कहते हैं। तो बच्चों वहाँ चिड़ियाघर ही नहीं, बहुत से जानवर भी हैं वहाँ पे, और कई एकड़ में फैला हुआ है नंदन कानन। ये तो देखिए उसका मुख्य जो गेट है ना, मेन गेट, उसका फोटो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। देखिए नंदन कानन जूलॉजिकल पार्क ऐसा लिखा हुआ है। देखिए कितने सारे लोग हैं ना यहाँ से अंदर की ओर जा रहे हैं।
तो अंदर में ना बच्चों एकदम जंगल सा है अंदर नंदन कानन में, ठीक है। अच्छा, तो अंतरा आगे क्या लिखती है? हमने वहाँ खूब मज़े किए। हाँ, मज़े तो करेंगे ही, नंदन कानन तो मज़े करने की जगह है। वहाँ उसने क्या क्या देखा होगा अंतरा ने? अंतरा ने वहाँ पे हाथी देखे होंगे, राइनोसेरस देखे होंगे, टाइगर यानी कि बाघ देखे होंगे, लायन यानी कि शेर देखे होंगे, जिराफ भी है वहाँ पे बच्चों, है ना। सभी सारे तरह के वहाँ पे जीव भी हैं, जीव जंतु भी हैं और पक्षी भी हैं बच्चों। कहाँ पे? नंदन कानन में, है ना। और वे बंधे हुए नहीं है बच्चों, वो सब खुले हुए हैं। वहाँ की बनावट कुछ ऐसी है ना कि वो वहाँ आराम से रह सकते हैं और आप भी उनको देख सकते हैं। तो कभी मौका मिले तो नंदन कानन आप भी जाइए, है ना। तो अंतरा लिखती है, हमने वहाँ खूब मज़े किए। ज़रूर ज़रूर, अच्छी बात है। मैं वहाँ खूब खेली, झूला झूली और घूमी। वाह, मैं वहाँ खूब खेली, झूला झूली और घूमी। हाँ, अच्छी बात है। भूख लगने पर हम सबने साथ मिलकर खाना खाया। हाँ, जितने सारे बच्चे साथ गए होंगे सब लोगों को सर होंगे ना साथ में, तो सर के साथ सब लोगों ने बैठ कर के खाना खाया होगा। खाने के बाद मैंने देखा कि कुछ सहपाठियों ने अखबार के कागज़, रैपर, पॉलीथीन इत्यादि ज़मीन पर ही पड़ा छोड़ दिया था। ये तो अच्छी बात नहीं है बच्चों, है ना। अखबार के कागज़, रैपर, है ना, ये भी मतलब कागज़ ही है, पॉलीथीन, ये सब ज़मीन पे छोड़ देना अच्छी बात नहीं है। इससे सुंदर पार्क खराब दिखने लगा था। बिल्कुल खराब दिखेगा। मैंने अपना कचरा थोड़ी दूर पर रखे कूड़ेदान में डाल दिया। मैंने मने किसने? अंतरा ने। अंतरा अच्छी बच्ची है, वो समझदार भी है। बाकी सब बच्चे भी अच्छे हैं, लेकिन उनको पता नहीं है, थोड़ी गलती कर गए वे बच्चे, कुछ बच्चे, है ना। हमारी दीदी जी ने सभी को अपना कचरा कूड़ेदान में डालने को कहा। अच्छा, साथ में जो मैम गई है ना, उनको दीदी जी कह रही है अंतरा। तो अंतरा क्या बता रही है कि हमारी दीदी जी ने सभी को अपना कचरा कूड़ेदान में डालने को कहा। सभी ने ऐसा ही किया। तुरंत ही पार्क पहले जैसा सुंदर दिखने लगा। हाँ बच्चों, यदि हम लोग साफ सफाई का ध्यान रखेंगे तो जगह तो सुंदर दिखेगा ही।
हमें अपने आसपास की जगह को साफ और सुंदर रखना ही चाहिए ना भैया। ये कौन कह रही है? ये कह रही है अंतरा। और अंतरा और क्या लिख रही है? घर के सभी बड़ों को मेरा प्रणाम कहना। ऐसे ही चिट्ठी लिखते हैं बच्चों, है ना, कि घर में जो भी बड़े हैं सबको प्रणाम कहना, पत्र जरूर लिखना। अच्छा, ये चीज़ बताना होगा, घर के सभी बड़ों को मेरा प्रणाम कहना, पत्र जरूर लिखना, ऐसा अंतरा लिखी है। ठीक है, तुम्हारी बहन अंतरा। ठीक है, अब आगे क्या है? यहाँ तो बच्चों प्रश्न है, है ना? पहले पत्र किस प्रकार भेजा जाता था? बच्चों पहले जैसे भेजा जाता था आज भी वैसे ही भेजा जाता है, लेकिन आजकल मोबाइल हो गया है, व्हाट्सएप में हम लोग मैसेज करते हैं, ऐसे भी मैसेज, टेक्स्ट मैसेज भी हम लोग करते हैं बहुत तरह से, लेकिन चिट्ठी आज भी भेजी जाती है बच्चों, है ना। तो कैसे भेजी जाती है? इसके लिए हमारा जो है भारत सरकार के द्वारा भारतीय डाक और तार विभाग है, है ना, जिसको हम लोग इंडियन पोस्ट बोलते हैं। तो बड़े-बड़े शहरों में बच्चों इस तरह से पोस्ट ऑफिस बने हुए होते हैं। देखिए आप चित्र में देख रहे हैं, छोटे शहरों में भी पोस्ट ऑफिस होते हैं, लेकिन इतने बड़े नहीं होते हैं। और देखिए ये गाड़ी है जो चिट्ठियों को लेकर जाती है। बच्चों यहाँ जो सामने आप तस्वीर देख रहे हैं ना, हमारे राज्य झारखंड के जमशेदपुर शहर का ये मेन पोस्ट ऑफिस है ना, जिसको जीपीओ बोलते हैं, जनरल पोस्ट ऑफिस, है ना। और बच्चों देखिए ये है लेटर बॉक्स। जब हम लोग को, कोई भी चिट्ठी लिख लेते हैं ना, तो ले जा कर के हम लोग लेटर बॉक्स में डाल देते हैं। और जब लेटर बॉक्स में डाल देते हैं तो फिर क्या होता है, चिट्ठियों की छंटनी होती है। और छंटनी होने के बाद देखिए इसी गाड़ी के माध्यम से वो चिट्ठियाँ जो हैं एक जगह से दूसरे जगह जाती है। बच्चों ऐसे तो ट्रेन से भी जाती है, हवाई जहाज़ से भी चिट्ठियाँ जाती है, बहुत तरीके से चिट्ठियाँ एक जगह से दूसरे जगह भेजा जाता है। और जब दूसरे जगह पे चिट्ठी पहुँच जाती है तो वहाँ जो पोस्टमैन होता है ना, देखिए इस तरह से चिट्ठी को जिसके पते पे चिट्ठी पहुँचाना है उसको पहुँचा देता है। देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है बच्चों, यहाँ लिखा हुआ है पोस्टमैन। हिंदी में हम लोग उसको क्या कहते हैं, डाकिया। बच्चों ये बताइए तो ये डाकिया बच्ची के हाथ में क्या दे रहा है?
हाँ, आप बिल्कुल सही समझे, ये कोई लिफाफा है, है ना, जो कि बाहर से आया है। ये अंतरा है, ठीक है। अंतरा को भैया ने जब चिट्ठी भेजा होगा तो फिर अंतरा को भी चिट्ठी मिल गई होगी। देखिए, इस तरह से घर पे जाके पोस्टमैन जो है दरवाज़ा खटखटाते हैं, दरवाज़ा नॉक करते हैं और चिट्ठी दे देते हैं। ठीक है बच्चों, अब एक और बात है, अगला सवाल है बच्चों, पत्र के पते में क्या-क्या लिखना होता है? अच्छा, मान लीजिए बच्चों हम लोग चिट्ठी तो लिख लेते हैं, लेकिन चिट्ठी लिखने के बाद यदि हम लोग उसमें एड्रेस नहीं डालेंगे, पता नहीं डालेंगे, तो कैसे जाएगा चिट्ठी और कहाँ जाएगा चिट्ठी? नहीं जाएगा ना। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग पता लिखते हैं। बच्चों देखिए, ये मेरा पता है ना, इस तरह से आप लोग भी अपना पता लिख सकते हैं। सबसे पहले अपना नाम दीजिएगा, जैसे मैंने अपना नाम दिया हुआ है श्री Rakesh Kumar Srivastava, यहाँ पे आप लोग अपना नाम लिख दीजिएगा। अच्छा, आप चाहें तो अपने स्कूल का पता भी लिख सकते हैं, आप चाहें तो अपने घर का पता भी लिख सकते हैं। मैंने अपने स्कूल का पता लिख दिया, आदर्श मध्य विद्यालय बड़ा जामदा। ये कहाँ पे है? ये प्रखंड नोआमुंडी में है। किस जिले में है? ये पश्चिमी सिंहभूम जिले में है। किस राज्य में है? ये झारखंड राज्य में है। और इसके बाद बच्चों हम लोगों को एक पिन नंबर देना पड़ता है, है ना, जिसको हम लोग पोस्टल इंडेक्स नंबर बोलते हैं। तो ये छः अंकों का होता है। कितने अंकों का होता है बच्चों? छः अंकों का। देखिए हमने लिखा हुआ है eight three three two one four. ठीक है बच्चों, तो इस चैप्टर को आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अंतरा ने कितनी अच्छी चिट्ठी लिखी, कहाँ से लिखी? मलूटी से, है ना। और भैया उसके कहाँ हैं? भैया किसी दूसरे जगह पे रहते हैं। जहाँ रहते हैं वहाँ पे वो चिट्ठी चली जाएगी, है ना। और अंतरा अपना कहाँ का अनुभव अपने भैया को शेयर करती है? अंतरा जो नंदन कानन जाती है उड़ीसा, तो वहाँ से उसको जो अनुभव प्राप्त होता है, जो कुछ वो सीखती है, वो अपने भैया को शेयर करती है। तो बच्चों इसी तरह से अच्छी अच्छी बातें हम लोगों को शेयर करना चाहिए, है ना। तो बच्चों एक तरह से आप लोगों को चिट्ठी लिखने का तरीका भी समझ में आ गया, कैसे हम लोगों को संबोधन करना चाहिए, कैसे हम लोगों को प्यारे भैया प्रणाम लिखना चाहिए, है ना, कैसे हम लोगों को चिट्ठी की शुरुआत करनी चाहिए, ये सारी बातें हम लोगों को जानना चाहिए, है ना। कितना सुंदर लिखी है, प्यारे भैया प्रणाम, मैं यहाँ अच्छी तरह से हूँ, आशा करती हूँ कि तुम भी सकुशल होगे। मैं कल अपने विद्यालय की ओर से नंदन कानन घूमने गई थी। कितना अच्छा लिख रही है ना। हमने वहाँ खूब मज़े किए। मैं वहाँ खूब खेली, झूला झूली और घूमी। भूख लगने पर हम सबने साथ मिलकर खाना खाया। खाने के बाद मैंने देखा कि कुछ सहपाठियों ने अखबार के कागज़, रैपर, पॉलीथीन इत्यादि ज़मीन पर ही पड़ा छोड़ दिया था। इससे सुंदर पार्क खराब दिखने लगा था। मैंने अपना कचरा थोड़ी दूर पर रखे कूड़ेदान में डाल दिया। हमारी दीदी जी ने सभी को अपना कचरा कूड़ेदान में डालने को कहा। सभी ने ऐसा ही किया। तुरंत ही पार्क पहले जैसा सुंदर दिखने लगा। हमें अपने आसपास की जगह को साफ और सुंदर रखना ही चाहिए ना भैया। घर के सभी बड़ों को मेरा प्रणाम कहना, पत्र जरूर लिखना। तुम्हारी बहन अंतरा। तो बच्चों, ये चिट्ठी समाप्त हो गई। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और ख़ुद भी इस तरह से चिट्ठी लिखना सीखिएगा। ठीक है बच्चों, धन्यवाद बच्चों।